हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल पे। आज हम बताने वाले हैं कि ekadashi vrat ka mahatav क्या है, इससे क्या लाभ होता है, ekadashi कौन थी, कैसे उत्पन्न हुई थी और साथ ही आपको ekadashi की कथा भी सुनाएंगे। तो अगर आपने अभी तक अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। आइए शुरू करते हैं। ekadashi एक संस्कृत शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ ग्यारह होता है। ekadashi पंद्रह दिवसीय कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष के ग्यारहवें दिन आती है। शास्त्रों के अनुसार हर वैष्णव को ekadashi के दिन व्रत रखना चाहिए। यह व्रत अत्यंत शुभ व लाभकारी है। इसका महत्व हर एक व्यक्ति के लिए है। पुराणों में सभी व्रतों में ekadashi का व्रत सबसे बड़ा व्रत माना गया है। पूरे साल में चौबीस ekadashi आती है। ekadashi का आरंभ उत्पन्ना ekadashi से होता है। शास्त्रों के अनुसार सतयुग में इसी ekadashi को भगवान विष्णु के शरीर से एक देवी का जन्म हुआ था। उस देवी ने भगवान विष्णु के प्राणों की रक्षा की थी, जिससे प्रसन्न होकर भगवान विष्णु ने उन्हें ekadashi का नाम दिया। शास्त्रों के अनुसार जो व्यक्ति ekadashi के दिन व्रत रखता है, भगवान विष्णु की पूजा करता है, उनके कई जन्मों के पाप कट जाते हैं और व्यक्ति विष्णु लोक में स्थान प्राप्त कर लेता है। ekadashi vrat के संदर्भ में एक कथा है कि एक बार मूल नामक राक्षस से लगातार युद्ध करते हुए जब भगवान विष्णु थक गए, तब वह बद्रिका आश्रम में जाकर विश्राम करने लगे। मूल भी भगवान विष्णु का पीछा करते हुए बद्रिका आश्रम पहुंच गया। भगवान विष्णु को निद्रा में लीन देखकर मूल ने उन्हें मारना चाहा। तभी भगवान विष्णु के शरीर से एक देवी उत्पन्न हुई और उस देवी ने मूल राक्षस से युद्ध किया और उस राक्षस का वध कर दिया। जब प्रभु श्री हरि विष्णु जी नींद से जागे तो देवी के पराक्रम से प्रसन्न होकर उन्होंने कहा कि हे देवी, तुम्हारा जन्म मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की ekadashi को हुआ है, इसीलिए तुम्हारा नाम ekadashi होगा। यह तिथि मुझे अत्यंत ही प्रिय है और आज से प्रत्येक ekadashi को मेरे साथ तुम्हारी पूजा भी होगी। जो भी व्यक्ति ekadashi का व्रत करेगा, उपवास रखेगा, उपवास रखेगा, उनके समस्त पापों का नाश होगा तथा उन्हें सुख संपत्ति, धन धान्य की प्राप्ति होगी। शास्त्रों के अनुसार ekadashi का व्रत रखने वाले संसार की मोह माया के प्रभाव से मुक्त हो जाते हैं और ekadashi vrat के पुण्य के प्रभाव से वह व्यक्ति।
विष्णु लोक में स्थान प्राप्त कर लेता है। ekadashi का यह व्रत सभी व्रतों में श्रेष्ठ है। इस व्रत को करने समस्त इच्छाएं पूर्ण होती हैं और भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी भी अति प्रसन्न रहते हैं। यहाँ तक कि वो जीवन में धन, यश, आरोग्य, विद्या, योग, पुत्र, ऐश्वर्य तथा मनवांछित फलों की प्राप्ति होती है। उनके पितृ भी प्रसन्न होते हैं, उन्हें स्वर्ग में स्थान मिलता है। आने वाली पीढ़ियों को भी इस व्रत का लाभ मिलता है। इसीलिए ekadashi का व्रत सर्वश्रेष्ठ और परम लाभकारी है। तो आप सभी इस ekadashi vrat का पालन जरूर करें। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।